सो, हमने हमारा सम है कि A ratio B is equals to three ratio five and B ratio C is equals to ten ratio thirteen. और अब हमने क्या करना है, देखो ये जो है, ये ये जो टर्म बी है, हमने बी टर्म से इनको डिवाइड करना है। Divide each term by ten. So हमने हर एक टर्म को टेन से डिवाइड करना है। सो, पहले तो टेन टेन और टेन टेन और टेन को डिवाइड करेंगे तो हमारा आएगा one ratio thirteen by ten. ठीक है, हमने अभी ये वाला करना है। सो, ये हमारा आ गया one ratio thirteen by ten. So अब हमने देखो ये वाला बी तो सॉल्व हो गया हमारा। अब हमने इसका बी लेके आना है, जो इसका बी है हमने पहले तो जो ये वन है ना, वन को बनाना है B. So one multiply by five ratio thirteen by ten also multiply by five. So ये तो कट गया, सो ये तो कट गया, यहाँ पे आ गया टू और यहाँ पे आ गया वन। और जो ये है, है ना, इसको जैसे आपको पता है कि इधर फाइव इसका आंसर आ जाएगा इज इक्वल्स टू, सो मतलब कि अब इसका आंसर आया five ratio thirteen by two. ये तो हमारा आंसर आ गया। अब इन्होंने कहा है find A ratio B ratio C is equals to, अब हमने ये तो ढूंढनी थी है ना, तो thirteen ratio five ratio thirteen by two जो है, जो हमने सभी को ना मल्टीप्लाई करना है, जैसे फाइव और टू और सब इन दोनों इस टर्म को भी टू से मल्टीप्लाई करना है कि ये डिवाइड जो ये है फ्रैक्शन है, फ्रैक्शन कट जाए। तो अब हम three multiply by two, five multiply by also two and R thirteen by two multiply by two. So जो टू टू है वो तो कट गए हमारे, थर्टीन रह गए, यहाँ पे आ गया हमारा थर्टीन, ये आ गया टेन और ये आ गया सिक्स। और सिंपल है ये six ratio ten ratio thirteen. Thanks for watching.